इन तीनों ने मिलकर प्लानिंग किया कि चलो भाई अंग्रेजों से युद्ध करा जाए। बात समझ में आ रही है? और उस समय अंग्रेजों का नेतृत्व कौन कर रहे थे? अंग्रेजी सेना का नेतृत्व कर रहे थे हेक्टर मुनरो साहब। हेक्टर मुनरो साहब उस समय अंग्रेजों का नेतृत्व कर रहे हैं। और यहाँ भारत देखिए, भारत में अलग ही माहौल रचा हुआ है कि ये अंग्रेज अब हमारे ऊपर राजनीति कर रहा है, अब हमारे ऊपर शासन करना शुरू कर देगा, इसलिए उसे शासन करने से पहले रोका जाए। तो यहाँ बंगाल के नवाब मीर कासिम, मुगल बादशाह शाह आलम द्वितीय और अवध के नवाब शुजाउद्दौला ने मिलकर प्लानिंग किया कि अब हम लोग अंग्रेजों से युद्ध करेंगे। Baksar Ka Yudh, ये Baksar Ka Yudh बच्चे 1764 ईस्वी में हुआ है। इसके कुछ समय पहले की अगर कहानी देखें तो 1757 ईस्वी में एक प्लासी का युद्ध हुआ था, आप सभी को पता होगा। 1757 ईस्वी में क्या होता है, एक प्लासी का युद्ध होता है। किसके किसके बीच? तो बंगाल के गवर्नर उस समय होते हैं आपके रॉबर्ट क्लाइव, जो अंग्रेजों की तरफ से लड़ रहे हैं, और बंगाल के नवाब उस समय होते हैं सिराजुद्दौला। ठीक है भाई, ये आप लोगों को भी पता होगा, है ना, सिराजुद्दौला। तो 1757 की लड़ाई, प्लासी की युद्ध, रॉबर्ट क्लाइव और सिराजुद्दौला के बीच होती है। और ये युद्ध होता है इस वजह से है क्योंकि अंग्रेजों को ऐसा लग रहा है कि उनके लोगों को, मतलब इंग्लैंड से आए हुए जो भी यात्री थे, उनको सिराजुद्दौला की सेना ने जलाकर मार दिया है। तो रॉबर्ट क्लाइव अपने सरकार को बताए हैं कि देखो भाई, मैंने बदला ले लिया, मतलब सिराजुद्दौला को प्लासी के युद्ध में मैंने हरा दिया। तो प्लासी के युद्ध में रॉबर्ट क्लाइव ने जब सिराजुद्दौला को हराया तो इनके देश की सरकार, यानी इंग्लैंड की जो सरकार थी, या फिर आप ये बोलें इंग्लैंड की जो महारानी थी, उन्होंने रॉबर्ट क्लाइव को इंग्लैंड बुलाया। अब इंग्लैंड क्यों बुलाया तो समझिए, इंग्लैंड रॉबर्ट क्लाइव को सम्मान के लिए बुलाया कि आइए, आपने बहुत ही शानदार काम किया है भारत के अंदर, कि भारत में जो बंगाल का वो नवाब है उससे आप बदला ले चुके, उनको आपने युद्ध में पराजित कर दिया, इसलिए इंग्लैंड आपको बुलाया जा रहा है ताकि आपका सम्मान किया जा सके। तो 1764 ईस्वी के समय आप देख सकते हैं जो बंगाल के गवर्नर होते हैं वो रॉबर्ट क्लाइव नहीं है भाई, रॉबर्ट क्लाइव को इस समय बुला लिया गया है इंग्लैंड। तो 1764 ईस्वी में अंग्रेजों की जो नेतृत्व करने वाली, अंग्रेजों की जो सेना होती है उनका नेतृत्व करने वाला कमांडर होता है हेक्टर मुनरो। कौन होता है भाई? हेक्टर मुनरो। क्योंकि आप देख सकते हैं कि रॉबर्ट क्लाइव को उनके सम्मान के लिए इंग्लैंड बुला लिया गया है। ये भाई साहब इस समय निकल चुके हैं कहाँ? इंग्लैंड, है ना।
रॉबर्ट क्लाइव अभी भारत में नहीं है, वो इंग्लैंड जा चुके हैं, तो उनकी जगह लेने को बुलाया गया है हेक्टर मुनरो को। ठीक है भाई। और इधर जो 1764 ईस्वी का समय होता है, इस समय भारत में बहुत ही ज़्यादा खलबली मची हुई है। क्यों? क्योंकि 1757 का प्लासी का युद्ध हर भारतीय देख चुका है, जो भी था मुगल शासक भी देख चुका है, बाकी अवध का नवाब भी देख चुका है, बंगाल के लोग देख चुके हैं कि क्या हुआ प्लासी के युद्ध में। उनको अब ऐसा लग रहा है कि अंग्रेज हमारे ऊपर हुकूमत करना चाह रहा है, मतलब उनको आभास होना शुरू हो जाता है। इसलिए भारत में ना एक शानदार प्लानिंग चलती है उस समय। देखो क्या प्लानिंग है। भारत की नेतृत्व करने वाली, उस समय भारत को का नेतृत्व कौन कर रहा था? मुगल कर रहा था, है ना भाई। भारत का नेतृत्व कौन कर रहा था? मुगल कर रहा था। तो एक तो हो गया मुगल, दूसरा उस समय याद रखिएगा बंगाल में नवाब हुआ करते थे, तो दूसरे हैं बंगाल के नवाब, और तीसरा अवध के नवाब। इन तीनों का नाम आपको याद रखना है, ठीक है भाई। तो भारत की उस समय नेतृत्व, भारत के लोगों का, भारत की सेना का नेतृत्व मेनली तो आपके मुगल शासक थे, लेकिन अब चूंकि मुगल डिक्लाइन हो चुका था, मुगल नीचे आ चुका है, इसलिए भारत टुकड़ों में बट चुका है, प्रांतों में बट चुका है। तो बंगाल प्रांत के उस समय जो नवाब होते हैं मीर कासिम, बंगाल के कौन होते हैं नवाब उस समय? मीर कासिम। और अवध भी अलग हो चुका है, तो अवध का नवाब उस समय है, याद रखना है आपको, सूजा उद्दौला। कौन हो जाता है भाई? सूजा उद्दौला, नाम याद रखिएगा। तो एक तरफ हो गए बंगाल के नवाब, दूसरे तरफ अवध के नवाब सूजा उद्दौला। इन दोनों ने मिलकर प्लानिंग किया कि किसी भी तरह से अंग्रेजों को यहाँ से खदेड़ कर बाहर फेंकना है, नहीं तो ये आने वाले समय में हम भारतीयों पर राज करने वाले हैं। इस बात का आभास इन्हें हो चुका है। तो इन दोनों ने मिलकर प्लानिंग किया कि चलो एक बार हम लोग मुगल शासक से भी बात करें। और उस समय मुगल शासक होते हैं शाह आलम द्वितीय, याद रखिएगा इनका भी नाम पूछा जाता है। मुगल शासक उस समय कौन है? शाह आलम द्वितीय। इन तीनों ने मिलकर प्लानिंग किया कि चलो भाई अंग्रेजों से युद्ध करा जाए। बात समझ में आ रही है? और उस समय अंग्रेजों का नेतृत्व कौन कर रहे थे? अंग्रेजी सेना का नेतृत्व कर रहे थे हेक्टर मुनरो साहब। हेक्टर मुनरो साहब उस समय अंग्रेजों का नेतृत्व कर रहे हैं। और यहाँ भारत देखिए, भारत में अलग ही माहौल रचा हुआ है कि ये अंग्रेज अब हमारे ऊपर राजनीति कर रहा है, अब हमारे ऊपर शासन करना शुरू कर देगा, इसलिए उसे शासन करने से पहले रोका जाए। तो यहाँ बंगाल के नवाब मीर कासिम, मुगल बादशाह शाह आलम द्वितीय और अवध के नवाब सूजा उद्दौला ने मिलकर प्लानिंग किया कि अब हम लोग अंग्रेजों से युद्ध करेंगे। अगर युद्ध नहीं किए या फिर ऐसा नहीं हुआ तो अंग्रेज हमारे ऊपर चढ़ाई कर लेंगे, हम लोगों का अस्तित्व नहीं बचेगा। तो इन तीनों ने मिलकर युद्ध का प्लानिंग किया और इधर अंग्रेजी सेना का नेतृत्व कर रहे हैं हेक्टर मुनरो। तो इन दोनों के बीच, यानी भारत और इंग्लैंड इन दोनों के बीच एक युद्ध होता है जो बक्सर के मैदान में होता है। कहां पर? बक्सर का मैदान, इसलिए इसे Baksar Yudh कहा जाता है। ठीक है, तो इस तरह से देखिए यहाँ भारत और इधर अंग्रेज का जो नेतृत्व कर रहा है हेक्टर मुनरो, इन दोनों के बीच एक घमासान युद्ध होता है, जिस युद्ध में अभाग्य समझें या फिर दुर्भाग्य समझें, हार होती है भारत की। मतलब इन तीनों के संयुक्त सेना की हार होती है। हेक्टर मुनरो की सेना विजयी होती है। हेक्टर मुनरो की सेना ने इन तीनों की सेना को, इन तीनों की संयुक्त सेना को बक्सर के युद्ध में हरा दिया। ठीक है, समय कब का है याद रखिएगा, 1764 ईस्वी में। 1764 ईस्वी में ये लड़ाई लड़ी जाती है। ठीक है भाई, अब अगर बक्सर का युद्ध इतना भयावह है और उस युद्ध में जब भारत के तरफ से तीन महानायक लड़ रहे हैं, हरा नहीं पाए अंग्रेजों को, इससे भारतीय लोगों का मनोबल बहुत ज़्यादा गिर गया, भारतीय लोगों का कॉन्फिडेंस बहुत ज़्यादा नीचे चला गया और उसी हिसाब से अंग्रेजों का कॉन्फिडेंस, अंग्रेजों का मनोबल बहुत ज़्यादा ऊंचा हो गया। तो याद रखिएगा, एक निर्णायक युद्ध साबित हुआ है Baksar Ka Yudh. वास्तविक शासन अगर बात करें हम इंग्लैंड का यानी अंग्रेज का कि भारत के ऊपर कब शुरू हुआ है, तो भारत के ऊपर अंग्रेजों का वास्तविक शासन बक्सर के युद्ध के बाद ही शुरू होता है, क्योंकि बक्सर के युद्ध में विजयी होकर अंग्रेजों ने साबित कर दिया है कि अब भारत में हमसे ऊंचा या हमसे शक्तिशाली कोई दूसरा नहीं है। भैया सब पावर, सब खेला जो होता है ना पावर का होता है कि जिसके हाथ में पावर है वही शासन चला सकता है। और ये 1764 का समय देख रहे हैं आप कि इन तीनों की संयुक्त सेना, मतलब बंगाल के नवाब मीर कासिम, मुगल शासक शाह आलम द्वितीय और अवध का नवाब शुजाउद्दौला, इन तीनों की संयुक्त सेना को हेक्टर मुनरो की अंग्रेजी सेना ने हरा दिया, जिसके कारण अब अंग्रेज का जड़ भारत में मजबूत हो जाता है।